मैं हुसानिया इद्रिसी आप देख रहे हैं प्रहार टाइम्स बिहार के नवाड़ा में 30 साल बाद एक मस्जिद पानी के उपपर आई है आपको बता दे 3 दशकों से पानी में डूबी ये मस्जिद को कोई नुकसान नहीं हुआ है ये मस्जिद बिहार के चंगावली गाओ के पास एक डैम में पानी कम होने के कारण 3 दशकों बाद वापस दिखाई दी है जैसे ही इस बाद की खबर लोगों तक पहुची तो इसे देखने के लिए लोगों की भीड लगने लगी लोग इस मसजिद का दीदार करने के लिए कई कई किलो मिटर से वहाँ पहुचे है कई लोगों ने इस मसजिद में जानी की भी कोशिश की लेकिन वो नाकाम रहे क्यूंकि दल्दल की वज़ा से लोगों की सुरक्षा के लिए उन्हें रोका जा रहा है